Imagine करो, यह year 1995 है और आप उस समय के एक famous economics से बात कर रहे हो, दो Encyclopedia के बारे में और आप उनसे रिडिक्ट करने को कहते हो कि बताओ आज से कई सालो बाद कौन सा Encyclopedia बहतर प्रफॉर्म करेगा एक जो अभी-अभी चालू हुआ है और दूसरा जो launch होने वाला है, कुछ सालो बाद पहला Encyclopedia है Microsoft का, जो कि 1995 अगस्त तक 1 million Windows 95 की copies sell कर चुका है यानि यह Encyclopedia एक well-organized company द्वारा funded है, well-compensated manager की देख रेक में चलेगा जो कि इसे समय से और budget के अंदर complete करवाएंगे, जिसे Microsoft CD में पेचेगा, और आगे चलकर online में पेचेगा दूसरा Encyclopedia किसी भी company से launch नहीं होगा, बलकि हजारों enthusiasts उसे मिलकर बनाएंगे यह enthusiasts वो लोग रहेंगे जो इसे shock के लिए करेंगे और इसमें इस पर काम करने के लिए कोई qualification निसरी नहीं रहेगी और तो और यह लोग हर अपते अपने असली काम से 10-20 घंटे निकाल कर इसे बिना कोई salary के करेंगे जिसे online free में available कराये जाएगा अब आप बताओ कि economist का जवाब क्या होगा या फिर आपके हिसाब से कौन सा model बहतर प्रफार्म करेगा अल्मोस सभी का obvious answer होगा Encyclopedia by Microsoft जबकि 2010 के आते आते ऐसा नहीं हुआ 2009 में Microsoft को 16 साल पुराना Incarta बंद करना पड़ा और दूसरा model Wikipedia शुरू होने के सिरफ 8 साल बाद वर्ल का largest और most popular Encyclopedia बन गया यहाँ ऐसा क्या हुआ जो traditional human motivation का तरीका यानि punishments और reward वालत तरीका फिल होगा इसको समझाने के लिए Dan Pink ने अपनी book drive में इंसानी दिमाग और society में सदियों से हो रहा बदलाव और motivation के तरीकों में changes की बात की है Daniel Pink कहते हैं हमारे motivation को गवन करने वाले society के तरीके outdated हो चुके हैं जिन्हें upgrade की जरूत है Pink के अनुसरार human motivation के तीन versions हैं पहला motivation 1.0 जो कि गवन था इंसानी basic biological needs से जैसे कि survival, खाना, security और copulation जो कि pre-historic era के लिए ठीक था दूसरा है motivation 2.0 जो कि यह मानने पाधारित था कि इंसान सिर्फ rewards और punishment पे respond करते हैं यानि extensive motivation पे जो कि algorithmic task के लिए ठीक भी था येकिन heuristic task के case में काम नहीं करता algorithmic और heuristic task क्या होते हैं और उनके लिए कैसे reward दिये जाने चाहिए ये मैंने अपने drive first part के वीडियो में डीटेल में बताया है जो आप description में दिये गए लिंक से देख सकते हैं लेकिन pink कहते हैं इन दोनों ही motivation के वर्जन से हमें upgrade के जरुवत है यानि motivation 3.0 की जो driven है intrinsic motivation से जो हमें push करता है कुछ नया learn करने के लिए create करने के लिए दुनिया को एक better place बनाने के लिए और इस motivation के लिए तीन important elements है autonomy, mastery और purpose autonomy एक strong desire है खुद की जिन्दगी अपने choices के साफ से जीने की इसमें 4 important elements है नमबर 1 टास्क आप क्या करना चाहते हैं नमबर 2 time कब करना चाहते हैं नमबर 3 team के साथ करना चाहते हैं नमबर 4 technique कैसे करना चाहते हैं इसका बहुत बढ़िया example है Google's 20% time Google ने अपने employees के लिए week में एक दिन या 20% time ऐसा रखा है जिसमें वो जो चाहें वो project पे अपने खुद के हिसाब से काम कर सकते हैं और इस 20% time में Interestingly, Gmail, Google Maps और Google Adsense जैसे product का जनम हुआ है Mastery वो burning desire है जहां इनसान अपने आप को कुछ से ही बहतर और बहतर बनाने में लगा रहता है इस बात की परभा किये बिना कि वो उस काम में क्या मुकाम हासिल कर चुगा है Mastery हासिल करने के 3 important rules है Number 1 Mastery वो mindset है जहां हम अपनी aptitudes को कोई boundaries में बांद के नहीं रखते और हमेशा यह realize करते रहते हैं कि हमारे skill को और भी दोहरा जा सकता है irrespective और इस बात के कि हम उस skill में topmost level पर पहुँच गये हैं तब भी Number 2 Mastery हासिल करने के लिए हमें हमेशा constant effort और deliberate practice के painful process से गुजर्बना पड़ता है Number 3 Mastery वो asymptote है जो बिल्कुल pass होतो है भी कभी जुण नहीं सकते और इस कारण से Mastery हासिल करने का process बहुत ही frustrating है लेकिन फिर भी बहुत lucrative है Mastery के सबसे बड़ी example है Sachin बरलुकर Sachin जब सिर्फ 14 years के थे उन्होंने 55 matches खेले थे 55 days में बिना किसी break की वो रोज 2 घंटे practice करते थे फिर game खेलने जाते थे फिर सो 2 घंटे practice करते थे और इतने tired हो जाते थे कि dinner table पर ही सोजाय करते थे और इसी attitude और passion से उन्होंने अपने game में mastery हासिए की Purpose Purpose वो मजबूत इरादा है जो हमें हम से बढ़कर किसी और के लिए कुछ करने की प्रेणा देता है Purpose वो mission statement है जिसमें आपने self-interest के बारे में ना सोचकर एक greater cost के लिए काम करते हैं जो दुनिया को progressive path पे बेजाता है और अपने Purpose में कायम रहने के लिए तीन चीजें होना बहुत important है Number 1 हमें profit maximization को सिर्फ एक guiding principle की तरह यूज करते हुए main focus हमेशा अपने purpose पर रखना चाहिए Number 2 हमें house से ज़ादा अपने वाय पर फोकस रखना चाहिए Number 3 Purpose हमेशा intrinsic होना चाहिए ना कि कि किसी के दौरा directed Elon Musk इस बात का एक भैतरीन example है जन्होंने PayPal से मिले 165 million dollars दो कंपनीज में लगा दिये Tesla और SpaceX और खुद अपने दोस्तों गहर जाके सोते थे क्योंकि उनके पास rent के लिए भी पैसे नहीं बचे थे सिर्फ अपने life के sole purpose के लिए जो है sustainable and clean energy और alternate exciting future for human race Albert Einstein ने कहा है We cannot solve our problems with the same thinking we used when we created them इसलिए भी आज इन motivation के तरीकों की बहुत जरूत है Thanks for watching dear friends अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो like करें, comment करें, share करें और जरूर subscribe करें